मैं हूं फ़हीम खान। नेशनल सेविंग की अपडेट, प्राइवेट बैंकों की अपडेट, बजट, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह, पेंशन, ईओबीआई की अपडेट के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि डेली बेसिस पे जो हम आप लोग के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ईओबीआई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। आज की जो हमारी वीडियो है वो है short term saving certificate से रिलेटेड। आज है 12 सितंबर 2024 और कौमी बचत ने जो है वो एक सर्कुलर सर्कुलर जारी किया है आज की डेट में, मतलब सर्कुलर कल की डेट में साइन हुआ है, इशू आज की डेट में हुआ है, ठीक है। उसमें कौमी बचत के बहुत सारे स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील कर दिया गया, ठीक है, जिनमें से जो है एक short term saving certificate भी, ठीक है। अच्छा चले मैं ये भी बता देता हूँ कि इन स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील हुआ। उसमें है Sarwa Islamic saving account, Sarwa Islamic term account, short term saving certificate, regular income certificate, Sarwa Islamic saving account और short term saving certificate. इन सब के मुनाफा रेट में तब्दीली की गई है। लेकिन चूंकि हमारे पास जो सवालात हैं वो दो स्कीमों से बहुत ज़्यादा आ रहे थे, एक आ रहा था सरवा इस्लामिक सेविंग अकाउंट सीसा से मुतालिक और दूसरा short term saving certificate के मुतालिक, ठीक है। बाकी जितनी स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील हुआ है वो एक ही वीडियो में मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा, लेकिन ये कुछ स्कीमें ऐसी जिनकी डिटेल्स वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है short term saving certificate से रिलेटेड। नया मुनाफा जो है वो आज की डेट से एप्लीकेबल है, मतलब सर्कुलर भी आज ही आया है और आज से जो एप्लीकेबल हो गया, मतलब आज जिन लोगों ने भी short term saving certificate में पैसे जमा करवाएं या जितनी स्कीमों का नाम मैंने अभी लिया है, सरवा इस्लामिक सेविंग अकाउंट हो गया, short term saving certificate हो गया, स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट हो गया, स्पेशल सेविंग अकाउंट हो गया, आज की डेट में जिन लोगों ने भी इन स्कीम में सरमायाकारी की है उनको जो नया मुनाफे रेट जारी हुआ आज की डेट से वो लागू होगा। इंफॉर्मेशन हमारे पास कल परसों आ गई थी कि जनाब कौमी बचत की सरमाया कौमी बचत की स्कीमों का मुनाफा तब्दील होने वाला है, लेकिन ये चीज़ें ऐसी होती है कि जब तक कोई हमारे पास अथेंटिक प्रूफ ना आ जाए, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ ना आ जाए, नोटिफिकेशन हाथ में ना आ जाए, हम अब आप लोगों को अपडेट नहीं करते हैं एडवांस में, क्योंकि फिर जो आप लोग के कमेंट्स आते हैं कि फेक न्यूज़ है और ये है वो है, ठीक है। बहरहाल short term saving certificate से रिलेटेड नोटिफिकेशन जो है वो आ चुका है और कौमी बचत की तमाम ब्रांचेस में भी अवेलेबल है, ठीक है, हमारे पास भी मौजूद है और शायद इंटरनेट पे भी आपको मिल जाएगा। बहरहाल आज की वीडियो में हम बात करेंगे short term saving certificate का जो नोटिफिकेशन इशू है उस पर। Short term saving certificate तीन महीने, छः महीने और बारह महीने के लिए आप ले सकते हैं। तो तीन महीने का मुनाफा रेट अब क्या हो चुका है, उस पर टैक्स कितना कटेगा फाइलर को, नॉन फाइलर को, और टैक्स के बाद जो नेट प्रॉफिट क्या मिलेगा, ठीक है। इसी तरह छः महीने की बात करेंगे, छः महीने का नया प्रॉफिट क्या है, उस पर टैक्स कितना है फाइलर नॉन फाइलर का, और नेट प्रॉफिट क्या बचेगा फाइलर और नॉन फाइलर को। सिमिलरली जनाब हम बात करेंगे short term saving certificate बारह महीने वाले के लिए, जिस देखेंगे बारह महीने का मुनाफा क्या है, इस पर टैक्स कितना कटेगा फाइलर और नॉन फाइलर को, और टैक्स के बाद नेट प्रॉफिट क्या बचता है फाइलर और नॉन फाइलर को।
Short term saving certificate से रिलेटेड बहुत डिटेल्स में वीडियो हमारी मौजूद है, किस तरह आपने अकाउंट खुलवाना है, किस तरह आप डिपॉजिट जमा करवाएंगे, किस तरह, तो सारी डिटेल्स जो है आप लोगों को ऑलरेडी ऑलरेडी पता है, ठीक है। आज हम सिर्फ बात करेंगे इनके प्रॉफिट रेट की, उस पर टैक्स की और टैक्स के बाद नेट प्रॉफिट की, ठीक है। Details video short term saving certificate की हमने चार पाँच तो वीडियो में इशू की शेयर की भी आप लोगों के साथ, हमारे चैनल पर मौजूद है, ठीक है। जो नए लोग हैं जिनको short term saving certificate का नहीं पता, हमारे चैनल पर डिटेल्स वीडियो मौजूद है। तो अकाउंट खुलवाने का तरीका और मज़ीद डिटेल्स जो है उसमें हम नहीं पढ़ते, वरना उसमें टाइम ज़्यादा ज़ाया हो जाएगा। ये पॉइंट जो है ये भी हमने आप लोगों के साथ ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, लेकिन ये वो पॉइंट है जिसमें हर वीडियो में शेयर करना ज़रूरी होता है कि who can invest, short term saving certificate में कौन लोग सरमायाकारी कर सकते हैं। ये पॉइंट है जिसको हम वीडियो का हिस्सा ज़रूर बनाएंगे, ठीक है। अच्छा, short term saving certificate में तमाम पाकिस्तानी जो है वो सरमायाकारी कर सकते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो भी सरमायाकारी कर सकते हैं। Short term saving certificate singly भी ले सकते हैं, short term saving certificate jointly भी ले सकते हैं। अगर आप जॉइंटली लेते हैं short term saving certificate तो उसमें फिर कंडीशन ये होती है कि आपने बताना होता है कि जो चेक इशू करेंगे short term saving certificate का, उसमें एक बंदा साइन करेगा या दोनों बंदे के साइन होंगे, ठीक है। मतलब सिंगली सिग्नेचर होगा या जॉइंटली सिग्नेचर होगा, तो ये चीज़ भी मेंशन करना पड़ेगा। इसके अलावा short term saving certificate जो है वो माइनर के नाम पे भी लिया जा सकता है, ठीक है, जॉइंटली माइनर के नाम भी लिया जा सकता है, मतलब माइनर जो है वो दो हों। इसके अलावा short term saving certificate जो है वो माइनर के साथ जॉइंटली ले सकता है, मतलब ये कि short term saving certificate आपने एक माइनर के नाम पे ले लिया वो भी अलाउ है, दो माइनर के नाम पे जॉइंटली ले लिया वो भी अलाउ है, और तीसरा है कि आप माइनर के साथ माइनर अपने नाम और माइनर के साथ माइनर के नाम के साथ जॉइंटली भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी टर्म्स एंड कंडीशन है कि short term saving certificate में कौन कौन लोग सरमायाकारी कर सकते हैं और किस तरह कर सकते हैं, सिंगली और जॉइंटली। जनाब ये सर्कुलर जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से इशू हुआ है जनाब short term saving certificate के हवाले से, ठीक है। डेट इस पर देख लें, कल की कल की डेट है, लेकिन ये लोगों तक जो पहुंचा है वो आज की डेट में पहुंचा है। दूसरे कि जनाब ये जो एप्लीकेबल है यहाँ पे देख लें बारह सितंबर 2024 से, मतलब आज सुबह से जिन लोगों ने short term saving certificate में सरमायाकारी की है उनको जो नया मुनाफा रेट लगेगा। अच्छा, जो हमारी कैलकुलेशन होती है जनाब वो सारी एक लाख पे होती है, तो मैं आपको डायरेक्ट एक लाख का ही रेट दिखाता हूँ, क्योंकि इन्होंने मुख्तलिफ दस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, पाँच लाख, दस लाख, पचास लाख और एक करोड़ पे रेट्स दिखाए हुए, मतलब प्रॉफिट दिखाया हुआ है, उसको समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हम एक लाख पे ही कैलकुलेशन अपनी सारी बनाते हैं, ठीक है। अब ये एक लाख रुपये आपको दिख रहा है, एक लाख पे जो तीन महीने का मुनाफा बन रहा है वो बनेगा आप तीन महीने का चार हज़ार छः सौ तीस रुपये, ठीक है। छः महीने का मुनाफा बनेगा नौ हज़ार एक सौ दस रुपये और बारह महीने का मुनाफा बनेगा सत्रह हज़ार दो सौ बीस रुपये, ठीक है। ये एक लाख रुपए पे जो है मुनाफा इन्होंने शेयर किया। ये सर्कुलर आपके सामने जनाब, ओरिजिनल सर्कुलर है, ठीक है। ओरिजिनल सर्कुलर से मुराद है कि हर जगह ये अवेलेबल है, ठीक है। और ये देख लें, इस सर्कुलर कौमी बचत की वेबसाइट पे भी I think upload हो गया होगा, आप देखना चाहें तो वहाँ भी देख सकते हैं, ठीक है। अब जनाब ये सर्कुलर के मुताबिक जो इसका नया मुनाफा है, ठीक है, अच्छा ये चीज़ मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि मुनाफा रेट में कमी हुई है, ठीक है, लेकिन बहुत बड़ी कमी नहीं हुई, एक माइनर सी कमी हुई है। जिस लिहाज से एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जनाब आज मॉनेटरी पॉलिसी की अनाउंसमेंट थी और मॉनेटरी पॉलिसी में 200 पॉइंट्स की कमी हुई है, मतलब शरह सूद जो साढ़े उन्नीस परसेंट पे था अब साढ़े सत्रह परसेंट हो गया, ठीक है। उस लिहाज से जनाब आ, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जनाब बहुत बड़े पैमाने पर तब्दीली होगी, लेकिन आज ही मॉनेटरी पॉलिसी की अनाउंसमेंट हुई है और आज ही जो है जो है वो इनका सर्कुलर आ गया है कौमी बचत के मुनाफे में तब्दीली का। असल में इसकी वजह ये कि जनाब दोनों सेम डे इसलिए हो सकता है क्योंकि कौमी बचत को पहले ही पता था कि जो इंटरेस्ट रेट है शरह सूद में 200 पॉइंट्स की कमी होने वाली, दो परसेंट की कमी होने वाली। पहले इसलिए वजह वजह से पता था जनाब कि दोनों जो फाइनेंस डिवीज़न है, मतलब जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, मतलब कौमी बचत जो है वो भी अंडर में आता है जनाब फाइनेंस मिनिस्टर के मोहम्मद औरंगज़ेब साहब के, और स्टेट बैंक जो सर्कुलर इशू करता है मॉनेटरी पॉलिसी का वो भी जो है उनके अंडर में आता है फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगज़ेब साहब के। तो जो जब दोनों का हेड सेम है तो इन्फॉर्मेशन उन्होंने बता दिया होगा कौमी बचत वालों की जनाब शरह सूद इतना होने वाला है तो आप जो है अपने मुताबिक जो है वो कमी कर सकते हैं, बल्कि उनकी अप्रूवल के बाद ही जो है कौमी बचत की स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील होता है। बहरहाल कौमी बचत का मुनाफा रेट जो है वो तब्दील हो चुका है। नया मुनाफा क्या है जनाब वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि जनाब इन पे टैक्स कितना कटेगा, क्योंकि short term saving certificate भी कुछ भी हो जाए टैक्स वेव नहीं है, ठीक है। तो जनाब आज की वीडियो में हम देखेंगे short term saving certificate तीन महीना, छः महीना और बारह महीने का मुनाफा क्या है, इस पर टैक्स कितना है, ठीक है, फाइलर नॉन फाइलर का। तो सबसे पहले बात करते हैं short term saving certificate तीन महीने वालों की। अच्छा ये बात तो सबको पता है कि जनाब ये जो short term saving certificate होता है इसका मुनाफा मैच्योरिटी पे मिलता है, मतलब आपने अगर अगर आपने तीन महीने के लिए बुक करवाया हुआ है तो तीन महीने बाद आपको मुनाफा मिलेगा, छः महीने के लिए बुकिंग करवाया तो छः महीने के बाद मुनाफा मिलेगा, और अगर बारह महीने के लिए बुक करवाया तो मुनाफा आपको बारह महीने के बाद मिलेगा। मैच्योरिटी पे इसका मुनाफा मिल रहा होता है, ठीक है। Short term saving certificate three month की बात करें जनाब, इसका रेट इन्होंने लगाया eighteen point five two percent, ठीक है, मतलब एक लाख पे तीन का महीने का जो ग्रॉस मुनाफा मिलेगा वो मिलेगा जनाब चार हज़ार छः सौ तीस रुपये का। अगर आप फाइलर तो पंद्रह परसेंट टैक्स कटेगा, जिसकी अमाउंट बननी छः सौ पंचानवे रुपये, और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे तीन हज़ार नौ सौ पैंतीस रुपये का नेट प्रॉफिट मिलेगा फाइलर को तमाम टैक्स काटने के बाद, ठीक है। इसी तरह बात करते हैं नॉन फाइलर की, तो नॉन फाइलर का तो रेट तो सेम ही होगा जनाब eighteen point five two percent, ठीक है। ग्रॉस प्रॉफिट भी वही मिलेगा, मतलब एक लाख पे तीन महीने बाद मुनाफा मिलेगा ग्रॉस चार हज़ार छः सौ तीस रुपये। डिफरेंस कहाँ पर आएगा, टैक्स पे। नॉन फाइलर पे टैक्स है थर्टी फाइव परसेंट, जिसकी अमाउंट बन रही सोलह सौ इक्कीस रुपये, और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे तीन महीने का मुनाफा मिलेगा नॉन फाइलर का तीन हज़ार नौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जनाब फाइलर का मुनाफा फिर भी मैं कहूँगा बहुत बेहतर है, ठीक है, मतलब चार हज़ार छः सौ तीस रुपये का ग्रॉस मुनाफा और तमाम टैक्स काटने के बाद तीन हज़ार नौ सौ पैंतीस रुपये का मुनाफा। मुनाफे में कमी हुई लेकिन बहुत ज़्यादा कमी नहीं हुई, माइनर सी कमी हुई, ठीक है।
अब बात करते हैं जनाब short term saving certificate छः महीने वाले की, ठीक है। छः महीने का जो मुनाफा है जनाब वो बन हो गया है। पहले रेट की बात करें, जो छः महीने का रेट है वो eighteen point double two percent है, मतलब एक लाख पे छः महीने बाद मुनाफा मिलेगा नौ हज़ार एक सौ दस रुपये का। अगर आप फाइलर हैं तो उस पर टैक्स कटेगा तेरह सौ सड़सठ रुपये और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे सात हज़ार सात सौ तैंतालीस रुपये का छः महीने बाद मुनाफा मिलेगा फाइलर को। और इसी तरह बात कर लेते हैं जनाब नॉन फाइलर की, तो रेट वही है eighteen point double two percent. जो ग्रॉस प्रॉफिट है छः महीने का वो भी सेम है नौ हज़ार एक सौ दस रुपये। टैक्स थर्टी फाइव परसेंट है नॉन फाइलर का, जिसकी अमाउंट बनी तीन हज़ार एक सौ नवासी रुपये और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे छः महीने के बाद मुनाफा मिलेगा नॉन फाइलर को पाँच हज़ार नौ सौ नौ सौ इक्कीस रुपये का, ठीक है। तो यहाँ पे भी फाइलर का मुनाफा काफ़ी बेहतर है, छः महीने का नौ हज़ार एक सौ दस रुपये ग्रॉस और तमाम टैक्स काटने के बाद सात हज़ार सात सौ तैंतालीस रुपये का। ये लास्ट है जनाब short term saving certificate बारह महीने के लिए, ठीक है। इसका मुनाफा बारह महीने के बाद मिलता है। रेट हो गया seventeen point double two percent, ठीक है। मतलब एक साल के बाद जो है एक लाख पे मुनाफा मिलेगा सत्रह हज़ार दो सौ बीस रुपये का। अगर आप फाइलर है तो पंद्रह परसेंट टैक्स कटेगा, जिसकी अमाउंट बननी दो हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपये और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे जो मुनाफा मिलेगा चौदह हज़ार छः सौ सैंतीस रुपये का मिलेगा फाइलर को, ठीक है। तो ये मुनाफा भी देखा जाए तो काफ़ी बेहतर है, इतना बुरा नहीं है जिस तरह जो जो इंटरेस्ट है शरह सूद कम हुआ है दो परसेंट, ठीक है। अब बात करते हैं नॉन फाइलर की। अच्छा, नॉन फाइलर की सारी चीज़ें तो सेम होंगी, मतलब रेट वही होगा seventeen point double two percent, gross profit भी वही होगा सत्रह हज़ार दो सौ बीस रुपये। फ़र्क आएगा कहाँ पर, टैक्स पर। नॉन फाइलर पर टैक्स है थर्टी फाइव परसेंट, जिसकी अमाउंट बननी छः हज़ार सत्ताईस रुपये और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे बारह महीने के बाद मुनाफा मिलेगा ग्यारह हज़ार एक सौ तिरानवे रुपये का। टैक्स बहुत ज़्यादा है नॉन फाइलर पे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये आप लोग से यही कहूँगा जनाब, अभी भी फाइलर का मुनाफा बहुत बेहतर है। एक लाख पे सत्रह हज़ार दो सौ बीस रुपये का मुनाफा मिल रहा है ग्रॉस और तमाम टैक्स काटने के बाद चौदह हज़ार छः सौ सैंतीस रुपये का प्रॉफिट मिल रहा है नेट फाइलर को। तो जनाब ये थी आज की हमारी video short term saving certificate से related. Short term saving certificate का मुनाफा तब्दील हो चुका है, सर्कुलर हमने आपके साथ शेयर कर दिया, जो प्रॉफिट रेट है ग्रॉस वो शेयर कर दिया, उस पर टैक्स कितना कटेगा फाइलर नॉन फाइलर को तीन महीने छः महीने बारह महीने और टैक्स काटे के बाद नेट प्रॉफिट क्या मिलेगा फाइलर को नॉन फाइलर को तीन महीने छः महीने और बारह महीने पे। उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि डेली बेसिस पे जब आप लोग लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ई ओ बी आई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।